तो गाइस आपको alight motion ओपन करना है, तो मैं ओपन कर लेता हूँ। अब प्लस पर क्लिक करना है इसमें और नाइन सिक्सटीन लेना है, इसमें टेन एटीन इसमें थर्टी और ब्लैक बैकग्राउंड के साथ क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है। अब प्लस पर क्लिक करना है, मीडिया पर जाना, आपको एक फ़ोटो ऐड करना है, जो कि ये वाला फ़ोटो ऐड कर लेता हूँ मैं। इस, इस पर क्लिक करना है, इसको थोड़ा सा जूम है, अब इसको इधर से इसको जूम करना है, तो इतना में रख रख दीजिए, देख सकते हैं इसको इतना में रख दीजिए। क्लियर है गाइस, देख सकते हैं। तो गाइस इतना हो जाने के बाद आपको इसको जूम तो हो गया। अब इस पर क्लिक, अब प्लस पर क्लिक करना है इसमें और इसमें एक शेप लेना है जो कि ये वाला है, ये ऐड, इसको अब ऊपर में जाना है और इसमें फिल कमीशन एरिया को सेलेक्ट कर देना है। देख सकते हैं। अब अब कलर एंड फिल पर जाना है आपको, इसमें कलर है, इसमें इसके साइड में जो है इसमें आपको इसमें ग्रेडियंट कलर को चूज करना है। अब इसमें आपको तो इतना हो जाने के बाद आपको इधर में ब्लैक है, ऊपर में ब्लैक है और नीचे में वाइट है, तो इसको इस पर क्लिक करके इधर में इसको नीचे में रख देना है ब्लैक को, और रेड को ऊपर में रखना है, जो कि आपको बीचों बीच में रखना है, इतना में देख सकते हैं। क्लियर है गाइस। इतना हो जाने के बाद तो गाइस इतना हो जाने के बाद आपको देख सकते हैं इधर में एक इधर में ब्लैक वाला बॉक्स मिल रहा है और एक इधर में वाइट वाला। तो इस पर आपको वाइट को हटाना है ऊपर वाला, तो इस पर क्लिक करना है और इसमें तीन ऑप्शन है, इसमें देख सकते हैं। अब इस पर क्लिक करना है बीच वाला में, अब इसको नीचे से ऊपर से नीचे कर देना है। देख सकते हैं बहुत ही यूनिक लगने लगा है देखने में। तो इतना हो जाने के बाद आपको इसको हटा देना है। अब इस पर क्लिक करना है, इसको एक डुप्लीकेट करना है, तो इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ से आप डुप्लीकेट एक लेयर इसको क्लिक कर देना है। देख सकते हैं डुप्लीकेट हो गया। अब डुप्लीकेट पर क्लिक करना है एक में और, और मूवमेंट ट्रांसफ़र पे जाना है और आपको इधर में इसको ऊपर में लेके आना है एक वाला जो दो है ना, इसमें इसमें जाना है, इधर में पूरा इधर तक जा, जा जाना है। अब इसमें रोटेट पर जाना है और इसको इधर में 180 पर रख देना है। इतना हो जाने के बाद आपको इस पर फिर क्लिक करना है, इसको ऐसे करके इसको नीचे करना है।
तो गाइस देख सकते हैं कितना इधर से नीचे भी आ गया, देख सकते हैं ब्लैक ब्लैक आ गया। तो बहुत ही यूनिक लग रहा है देखने में। अब इस पर फोटो पर क्लिक करना है, इसको थोड़ा सा जूम आउट करना है, जो कि अच्छा लगेगा देखने में और भी। तो इस पर क्लिक करना है, इसमें इसको ठीक है गाइस। फर्स्ट वाला जो है ना, इसमें और थोड़ा सा छोटा करना है। तो क्लियर है गाइस, देख सकते हैं। अब इसको थोड़ा सा इतना में तो देख सकते हैं बन गया आपका। तो इतना हो जाने के बाद आप तो आप देख सकते हैं इतना हो जाने के बाद आपको प्लस पर क्लिक करना है, एक सॉन्ग ऐड करना है, जो कि मैं सॉन्ग ऐड कर लेता हूँ। तो इतना हो जाने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है और ऊपर में थ्री डॉट्स में क्लिक करना है और एक्सेट ऑडियो कर देना है और आके इधर में से वीडियो को डिलीट कर देना है। इतना हो जाने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है, इसमें इधर में जाना है और स्पीड की मदद से इसको ऐसे क्लिक करना है, इसमें इसको ऐसे कर देना है। तो देख सकते हैं आपका जितना दूर है उतना दूर में आ जाएगा। अब फ़ोटो पर क्लिक करना है, इसी में जाना है सेम, इधर से आपको इसको बढ़ा देना है ऐसे। तो इतना हो जाने के बाद अब इस पर क्लिक करना है, इसमें भी आपको पूरा इतना दूर में रख देना है। तो देख सकते हैं। तो, तो आपको इतना हो जाने के बाद आपको इधर पे प्लस पर क्लिक करना है, इसमें आपको लिखना है। तो यहाँ, यहाँ पर आप, आप लिख लीजिए, मैं लिख लेता हूँ। यहाँ पर मैं लिखता हूँ आई मिस यू, सब कैपिटल में लिखना है। तो आई मिस यू इस पर क्लिक करना, इसमें क्लिक करना है और यहाँ से वाइट कर देना है और रोबोट रेगुलर पर जाना है। यहाँ पर आपको ये वाला फॉन्ट ऐड कर देना है। तो अब इस पर क्लिक करना है और इसका साइज को इतना में रखना है। क्लियर है गाइस, देख सकते हैं इतना में। तो थर्टी तो इतना में सही है, थर्टी सिक्स में। ओके, अब इस पर क्लिक कर देना है, देख सकते हैं। अब इसको नीचे करना है, तो यहाँ से आपको इसको नीचे कर देना है, इतना में रखना है। अब इसमें और इसको साइड करना है, तो इसमें इफेक्ट में जाना है, ऐड इफेक्ट में जाना है और यहाँ से आपको टेक्स्ट में जाना है और इसमें टेक्स्ट स्पेसिंग को क्लिक कर देना है।
स्टैंडर्ड सेटिंग पर क्लिक करना है और इसको थोड़ा सा थोड़ा सा करना है, ज़्यादा नहीं, इतना में देख सकते हैं। तो क्लियर है गाइस, देख सकते हैं। अब इस पर क्लिक करना है, इसमें जाना है और यहाँ से आपको बीचों बीच में रखना है, जो आपका रेड लाइन को रेड लाइन आ जाएगा। तो यहाँ तक बीच में इतना में आता है, तो यहाँ से इसको रख देना है इसको। तो अब अब इतना हो जाने के बाद आपको इस पर प्लस पर क्लिक करना है, इमोजी लगाना है, तीन चार इमोजी आप ले लीजिए। तो टेक्स्ट में जाना है और यहाँ से आपको इमोजी ऐड करना है। तो मैं तीन चार इमोजी ऐड कर लेता हूँ। एक इतना हो जाने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है, इसमें जाना है, इसको नीचे कर देना है। तो देख सकते हैं इमोजी ऐड हो गया। अब इस पर जाना है, इधर से इसको नीचे करना है, इतना में देख सकते हैं ऐसे। और इस पर जाना है, इसको जूम करना है थोड़ा सा, इसको साइड में रख देना है। ये टैक्स को थोड़ा सा ऊपर में रखना है, इतना में देख सकते हैं। इस पर क्लिक करना है, इसको जाके इधर में इसको रख देना है। तो क्लियर रहेगा, इस देख सकते हैं। तो इसको और थोड़ा सा जूम करना है, तो आपको इतना में रख देना है, जो देखने में यूनिक लगेगा। तो इतना हो जाने के बाद आपको और एक दिल वाला जो इफ़ेक्ट है वो वाला ऐड, ऐड करना है, तो इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ से आपको वो वाला ऐड करना है, तो इस पर क्लिक कर देना है, इसमें जाना है और इसको इसको नीचे कर देना है। तो देख सकते हैं अब इसका साइज को थर्टी सिक्स में रख देना है। तो इतना हो जाने के बाद आपको इधर में जाना है और इसको इसके ऐसे करके इसको नीचे में लाना है यहाँ पर। तो क्लियर है गाइस, देख सकते हैं। अब ये ध्यान से देखिएगा, तो इस पर क्लिक करना है और ये राउंड जो घूमेगा बहुत ही ध्यान से देखिएगा, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। तो इस पर क्लिक करना है, इफेक्ट में ऐड इफेक्ट में जाना है। तो यहाँ से मूवमेंट ट्रांसफ़र पे जाना है और यहाँ से आपको जो ये वाला स्विंग है ना, इसमें इस पर क्लिक कर देना है और स्टैंडर्ड सेटिंग पर क्लिक कर देना है। यहाँ से इसको एंगल एंगल वन है, इसमें क्लिक करना है, इसको माइनस में फोर्टी फाइव में रखना है, फोर्टी फाइव में। तो क्लिक देख सकते हैं, तो यहाँ से फोर्टी फाइव में रख देते हैं। तो इतना हो जाने के बाद आपको एंगल टू पर जाना है और यहाँ से आपको इसको भी फोर्टी प्लस में फोर्टी फाइव में रख देना है।
तो यहाँ से आपको 45 में रख देना है। अब इसमें फ्रिक्वेंसी पर जाना है, इसको इसको छोट कम करना है थोड़ा सा। तो यहाँ से आपको 25 के करीबन में रख देना है। तो खाली 25 में बहुत कम करना है इसमें 25 में। तो इतना हो जाने के बाद इसको ऑफ कर देना है। देख सकते हैं अभी तक अभी तक अच्छा से नहीं घूम रहा है, देखिए। तो इसके लिए और काम बाकी है। तो आपको इधर में जितना सीधा में आपको लाना है, जित ऐसे में सीधा है, तो यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है, मूवमेंट ट्रांसफ़र पे जाना है। इसमें एक बार क्लिक किया हुआ है, अब इस पर और एक बार क्लिक कर कीजिएगा तो दूसरा आएगा, तो इस पर क्लिक कर देना है। इस पर देख सकते हैं आ गया। अब इसमें देखिए एक प्लस का जो आइकन है ये आ गया। तो इसको आपको ऊपर में ऐसे करके इसको इतना में रख देना है, देख सकते हैं। तो अब देखिए कितना अच्छा लगेगा देखने में, जो कि इतना में फर्स्ट में एक पूरा आपको बता देते हैं। यहाँ से हम इसको पूरा लास्ट तक कर देते हैं। इसका साउंड भी ऑफ कर देता हूँ मैं। तो यहाँ से देख सकते हैं। तो देखिए क्लियर है गाइस, देख सकते हैं कितना यूनिक लग रहा है देखने में। तो आपको इसमें और एक इफेक्ट लगाना है, तो फोटो पर क्लिक करना है और इफेक्ट में जाना है, ऐड इफेक्ट में जाना है। तो यहाँ से आपको मूवमेंट ट्रांसफ़र पे जाना है, इसमें आपको ऑक्सीलेट को क्लिक कर देना है। इसमें अब स्टैंडर्ड सेटिंग पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ से एंगल को आपको 90 पर रख देना है, 90 डिग्री पर। तो यहाँ से 90 डिग्री पर रख दिए। अब इसमें फ्रिक्वेंसी पर जाना है, तो इधर से आपको फ्रिक्वेंसी को आपको इधर से आपको zero point zero point two zero पर रख देना है। तो यहाँ से देख सकते हैं, तो आपका फ़ोटो जो अच्छा से थोड़ा सैक होगा, देख सकते हैं। देखिए, तो इतना हो जाने के बाद आपको ये तो हो गया। अब आपको इसमें ब्लैक स्क्रीन वाला जो तारा वाला है वो वाला वीडियो ऐड करना है, तो वीडियो में ऐड कर लेता हूँ। प्लस पर क्लिक करना है, यहाँ से मीडिया पर जाना है, यहाँ से आपको एक ऐड करना है, तो ये वाला, तो इस पर क्लिक करना है। आपको मूवमेंट ट्रांसफ़र पे जाना है और इसमें रोटेट पर जाना है, इसको 90 में रख देना है कितना में। तो क्लियर गाइस देख सकते हैं। अब इस पर क्लिक करना है, ऊपर में थ्री डॉट्स में क्लिक करना है और यहाँ से फील्ड कॉम्बिनेशन एरिया को सेलेक्ट कर देना है और इधर से मूवमेंट ट्रांसफ़र पे जाना है, इसमें जाकर थोड़ा सा इसको जूम करना है इतना में। अब इस पर क्लिक करना है, ब्लेंडिंग पर जाना है और यहाँ से आपको लाइटन पर जाना है, इसमें स्किन कर देना है। तो देख सकते हैं। अब इधर से आपको इसको इधर से इसको कट कर देना है, इतना इतना में रख के इसको कट कर देना है। तो यहाँ से कट कट कर दिए। तो गाइस वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। अब इसको एक्सपोर्ट करना है तो इसमें जाना है और यहाँ से एक्सपोर्ट हो जाएगा।